हाँ जी दोस्तों, आज के बड़े इंपॉर्टेंट मुख्य मुद्दे पे बात करने के लिए आया हूँ और बात ऐसी है, क्या कोई क्वेश्चन आपने एग्जाम में बनाया, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बिल्कुल ध्यान से सुनना। हो सकता है कि इस वजह से आप पास या फेल हो जाओ। कोई एक क्वेश्चन आपने एग्जाम में बनाया और वो बिल्कुल सही है, क्या उसके बावजूद भी जीरो नंबर मिल सकता है? हाँ मिला है। तो क्या अब इसके लिए क्या करें बेटे, बिल्कुल ध्यान से समझना, आपके पक्का काम आएगा। सुनो बेटे, एक क्वेश्चन आया था, सीधी सीधी बात, बिना घुमाए फिराए काम की बात करता हूं। एक क्वेश्चन आया था MUTUAL FUND का, MUTUAL FUND का क्वेश्चन, और ये वाला question dividend reinvestment plan, bonus plan, ये सब कुछ था। इस अटेम्प्ट में भी आया था, इस अटेम्प्ट से पहले वाले अटेम्प्ट में भी आया था। ठीक है सर, इसमें दिक्कत क्या है? दिक्कत कुछ नहीं है। अगर देखा जाए तो क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, ये सजेस्टेड है, सजेस्टेड, ठीक है, और ये आपके सामने ये सजेस्टेड है, आ, सजेस्टेड बोलूं तो इस अटेम्प्ट का पेपर में जो क्वेश्चन आया था ये है, और ये कौन सा है, ये क्वेश्चन है आपके प्रैक्टिस मैनुअल को, दोनों को साथ में रखा है। आप ये गलती अब मत करना, बस इसलिए वीडियो बना रहा हूं। अब जब मैं MUTUAL FUND की बात कर रहा हूं, इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, क्वेश्चन नंबर 32 सन मून MUTUAL FUND वाला, ठीक है। अगर देखा जाए तो इस क्वेश्चन का सेम क्वेश्चन है, बस यहां फिगर आधा कर दिया, वो हमारे काम की चीज नहीं है, अब काम की चीज समझना। ये सब कुछ क्वेश्चन है, और क्वेश्चन के बाद आपसे इस क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट क्या है, बिल्कुल ध्यान से समझोगे बेटे। रिक्वायरमेंट है कि इस क्वेश्चन में आपसे मांगा क्या, आपसे मांगा annual rate of return, annual rate of return. तो एनुअल रेट ऑफ रिटर्न कैसे निकाला जाता है, एनुअल रेट ऑफ रिटर्न कैसे निकाला जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। और सिंपल सी बात है, यहां देखोगे ध्यान से तो यहां एनुअल रेट ऑफ रिटर्न निकाला गया और बिल्कुल सही निकाला गया, कोई दिक्कत की बात नहीं। दो चीजें होती है, एक होता है इफेक्टिव यील्ड और एक होता है एनुअल रेट ऑफ रिटर्न। और इसमें आपसे एनुअल रेट ऑफ रिटर्न मांगा तो एनुअल रेट ऑफ रिटर्न ऐसे ही निकाला जाता है, ये हम अच्छे से जानते हैं। ठीक है सर, अब आगे सुनोगे, ठीक इसी के बाद और एक क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूं, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर 33। अब देखो बेटे इसमें क्या मांगा है, और इसमें मांगा है आपसे इफेक्टिव यील्ड। इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, question number 33, effective yield. Annual rate of return और इफेक्टिव यील्ड में जमीन आसमान का अंतर है, और हम शायद SFM की पहली क्लास से यही समझते हैं कि इफेक्टिव यील्ड अलग होता है, एनुअल रेट ऑफ रिटर्न अलग होता है, बहुत अच्छे से। इस क्वेश्चन में हमसे इफेक्टिव यील्ड मांगा गया, तो ये कहाँ का क्वेश्चन है, ये है आपके प्रैक्टिस मैनुअल की मैं बात कर रहा हूं। अब इन्होंने कैसे निकाला है सुनोगे, इन भाई साहब ने सबसे पहले इफेक्टिव यील्ड नाम दिया, इफेक्टिव यील्ड नाम दिया है प्रैक्टिस मैनुअल में। ये देखो इफेक्टिव यील्ड, और ये जो निकाला ये इफेक्टिव यील्ड नहीं, ये एनुअल रेट ऑफ रिटर्न है, annual rate of return. Effective yield ये निकाला इन्होंने ट्रायल एंड एरर मेथड से, ट्रायल एंड एरर मेथड से, आईआरआर मेथड से, जबकि हम इसको ऐसे भी डर्टी पावर लगाकर भी निकाल सकते हैं। ये मैंने आपको समझाया होगा, या जिस भी टीचर ने आपको समझाया है उसने पक्का बताया होगा कि बेटे एनुअल रेट ऑफ रिटर्न इस तरह से निकाला जाता, simple interest, effective yield compounding होता तो वो किसी और तरीके से निकाला जाता, ठीक है, डर्टी पावर लगा के भी निकाल सकते हैं। अब, अब सर, अब कॉन्सेप्ट क्या, कॉन्सेप्ट बड़ी सिंपल सी बात हमको समझ में आ गई। एनुअल रेट ऑफ रिटर्न निकालना है तो ऐसे निकालेंगे डिवाइड करके, और इफेक्टिव यील्ड बोला है तो आईआरआर मेथड से या डर्टी पावर करके निकालेंगे। यही मैंने आपको क्लास में समझाया है और मुझे ऐसा लगता है बाकी टीचर ने भी यही समझाया होगा। अब एग्जाम में क्वेश्चन आया, इस अटेम्प्ट में क्वेश्चन, और क्वेश्चन है ये, यही क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन में हमसे मांगा क्या है, इंपॉर्टेंट है बेटे, हमसे मांगा क्या है, सुनोगे ध्यान से। हमसे क्या मांगा, हमसे मांगा इफेक्टिव यील्ड। अगर मैं बोलूं, हाँ जी, अब सुनना ध्यान से, इफेक्टिव यील्ड मांगा, इफेक्टिव यील्ड। अगर मैं कहता हूं इफेक्टिव यील्ड क्या करना है सर, हम लोगों को आईआरआर मेथड से निकालना पड़ेगा या तो हम लोगों को डर्टी पावर से निकालना पड़ेगा, यही होता है इफेक्टिव यील्ड, बाकी सारी कहानी। और यहां ब्रैकेट में एनुअल रेट ऑफ रिटर्न भी निकाला। अब बच्चों के दिमाग में अब ये sir annual rate of return निकालना कि इफेक्टिव यील्ड निकालना, अगर मैं देखूं तो इफेक्टिव यील्ड पर एनम बोला है तो मैं डर्टी पावर वाला लगा दूंगा, वो भी सही है। अब इन्होंने क्या किया, अगर यहां हम आगे चलें, इन्होंने किया क्या है बेटा, ये क्वेश्चन यहां ध्यान से, ये लास्ट में आ गया। अगर मैं लास्ट में आकर बात करूं, ये इन्होंने निकाला एवरेज रेट ऑफ रिटर्न या एनुअल रेट ऑफ रिटर्न, इन्होंने इफेक्टिव यील्ड नहीं निकाला। क्या ये सही है? हाँ जी, हाँ सही है। क्या जिन बच्चों ने इफेक्टिव यील्ड निकाला होगा क्या उनका भी सही है? हाँ उनका भी सही है। तो क्या नंबर मिलना चाहिए था? यस, बट जीरो नंबर मिला। मैं फिर से बोल रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं इस बात को, जिन्होंने इफेक्टिव यील्ड ही निकाला, डर्टी पावर से निकाला या फिर आईआरआर मेथड से निकाला, उनको जीरो नंबर मिला है। उन, उन्होंने बस कहा कि ऐसे निकालना चाहिए था। इससे पहले वाले अटेम्प्ट में भी यही प्रॉब्लम थी, मांग रहा इफेक्टिव यील्ड, बच्चे इफेक्टिव यील्ड निकाल रहा है, पर सजेस्टेड में एवरेज रेट ऑफ रिटर्न या एनुअल रेट ऑफ रिटर्न दिया है, और सजेस्टेड देखकर जो पेपर चेक कर रहा है वो सीधा काट देते हैं और जीरो नंबर दे देते हैं। सर तो इसके लिए कुछ किया जाए? कुछ नहीं कर सकते, बस एक ही काम करना है। सर क्या? अब जो हो गया छोड़ दो, आगे अगर क्वेश्चन आए, जिन्होंने मेरी क्लास किया स्पेशली वो ध्यान रखें, आगे अगर क्वेश्चन आए और हमसे मांगे इफेक्टिव यील्ड, इफेक्टिव यील्ड, तो सर हम ऐसे निकल के आ जाएंगे बस? नहीं बेटे नहीं, हो सकता अगले सजेस्टेड में चेंज हो जाए। तो इफेक्टिव यील्ड एक्चुअल में कैसे निकालते हैं, डर्टी पावर लगाकर या आई आर आर मेथड से, दोनों से आंसर एक ही आता है। वैसे भी निकाल देना और एक अल्टरनेटिव आप ऐसे भी निकाल देना, दोनों तरीके से निकाल कर बता देना। बस मैं इतना ही कहना, इस वीडियो बनाने का बस पर्पज यही है कि आठ नंबर का क्वेश्चन आता है, आठ नंबर हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं, जीरो नंबर मिलता है इसलिए बोल रहा हूँ। हालांकि इफेक्टिव यील्ड अलग है, एनुअल रेट ऑफ रिटर्न अलग है, जब मैंने आपको समझाया था तब भी ये बात आपको बताया था। तो अब क्वेश्चन चाहे एनुअल रेट ऑफ रिटर्न निकालने के लिए आ जाए, चाहे इफेक्टिव यील्ड निकालने के लिए आ जाए, एक मिनट का ज्यादा टाइम लगाएंगे हम, ऐसे भी निकाल लेंगे और इस तरीके से भी निकाल लेंगे, इसमें जो अल्टरनेटिव बताया है ना इस तरीके, इस तरीके से भी निकाल लेंगे आईआरआर मेथड से, दोनों तरीके से निकाल दो भाई, टेंशन खत्म। ठीक है, बस इतना ही बोलना था, ये सारी चीजें मैं आपको बताते रहूंगा आगे। Thank you.